तो दोस्तों, आज के इसी वीडियो में हम बात करने वाले हैं Kellton tech share के ऊपर। दोस्तों, इस शेयर में आज टेक्निकली देखेंगे, इस शेयर में अभी के लिए क्या एंट्री लेना सही रहेगा या फिर अभी के लिए स्टॉक को अवॉइड करना सही रहेगा। दोस्तों, वीडियो पे बने रहिए। आज के वीडियो में स्टॉक के बारे में थोड़ा फंडामेंटल भी एनालिसिस करेंगे। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और उससे पहले दोस्तों, चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम विजिट किया हो तो प्लीज़ दोस्तों ये चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल का आइकन प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए, ताकि दोस्तों जब भी हमारे चैनल पर नए वीडियो बने तुरंत ही आपको नोटिफिकेशन मिले। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी एक लाइक कर लीजिए। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले स्टॉक की प्राइस एंड परफॉर्मेंस की बात करें, एक महीने से लेकर तीन साल तक बहुत ही अच्छा रिटर्न दे चुका है। यहाँ पे दोस्तों फिलहाल एक हफ्ते में नेगेटिव रिटर्न देखने को मिल रहा है, क्योंकि दोस्तों स्टॉक में एक गिरावट हो रहा है, जो कि दोस्तों आगे की वीडियो में ये शेयर की टेक्निकली एनालिसिस भी करेंगे। दोस्तों वीडियो पे बने रहिए। और वहीं दोस्तों अगर लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म पे दोस्तों स्टॉक अभी भी 80% के नेगेटिव में चल रहा है। यहाँ पे दोस्तों देखोगे स्टॉक में जो पहले रेजिस्टेंस था तो उसी प्राइस से स्टॉक फिर से एक बार रेजिस्टेंस ले चुका है और अभी के लिए दोस्तों स्टॉक नीचे आ रहा है। और आगे की सेशन में दोस्तों इसी लेवल पर एक सपोर्ट ले सकता है, क्योंकि यहाँ पर एक पहले रेजिस्टेंस था और यहाँ पे दोस्तों आगे की सेशन में यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट हो सकता है। इसलिए दोस्तों अभी के लिए स्टॉक में एंट्री ना बनाए, स्टॉक को पहले स्टेबल होने दीजिए, फिर इसके बारे में सोचिएगा। और वहीं दोस्तों स्टॉक की फंडामेंटली देखें, स्टॉक आईटी सेक्टर से बिलोंग करता है और आईटी सेक्टर का काफ़ी अच्छा कंपनी है और इनका बिजनेस इंडिया के अलावा across US, Europe, Asia Pacific में भी इनका बिजनेस चल रहा है। और दोस्तों स्टॉक की टोटल मार्केट वैल्यूएशन की बात करें 954 करोड़ की कंपनी है। और दोस्तों वहीं करंट प्राइस की देखें 98 पे अभी ट्रेड कर रहा है, जो कि दोस्तों 100 की 30 की प्राइस से ये स्टॉक रेजिस्टेंस ले चुका है। यहाँ पे दोस्तों अगर देखोगे स्टॉक 52 वीक में काफ़ी बड़ा रैली बना चुका है, जिसके वजह से दोस्तों 135 की प्राइस से ये स्टॉक रिवर्सल लिया है और अभी तक 98 की प्राइस तक पहुंच चुका है। और वहीं दोस्तों स्टॉक की प्री 13 पर अभी ट्रेड कर रहा है और बुक वैल्यू यहाँ पे 47 देखने को मिल रहा है, जो कि दोस्तों अपने बुक वैल्यू के आसपास स्टॉक आ सकता है। पर्टिकुलर उसी प्राइस तक तो नहीं आ सकता, लेकिन उसके आसपास आ सकता है। और वहीं दोस्तों आर सी आर को देखें, यहाँ पर बहुत ही अच्छा परसेंटेज में देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे दोस्तों अर्निंग पर शेयर 7.32 पे देखने को मिलता है और प्रमोटर होल्डिंग इसमें 52% की है। और यहाँ पे दोस्तों और एक नेगेटिव पॉइंट है, प्रमोटर के होल्डिंग में से 12.7% की होल्डिंग प्लेज में पड़ा है, जो कि यहाँ पर एक नेगेटिविटी देखने को मिलता है। और वहीं दोस्तों डेप्ट मनी की बात करें 88 करोड़ देखने को मिलता है। इनके बैलेंस शीट को अगर देखें, यहाँ पर दोस्तों इनके पास जो बोरिंग मनी है वो फिलहाल घटता हुआ देखने को मिल रहा है। और वहीं दोस्तों अगर रिजर्व मनी की बात करें, रिजर्व मनी कंपनी बहुत ही अच्छा इंक्रीजमेंट कर रहा है। यहाँ पे दोस्तों अगर देखोगे जहाँ पे कंपनी के पास 88 करोड़ की बोरिंग मनी है तो उसके सामने रिजर्व मनी भी बहुत ही अच्छी खासी कंपनी रखा है। तो यहाँ पे दोस्तों बहुत ही अच्छा पॉजिटिविटी देखने को मिलता है।
और वहीं दोस्तों अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न पर दोस्तों एक नेगेटिविटी देखने को आपको मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों प्रमोटर अपने स्टेक को लगातार डिक्रीजमेंट कर रहे हैं। यहाँ पे दोस्तों एक नेगेटिविटी इशू हो जाता है, क्योंकि दोस्तों प्रमोटर अगर अपने स्टेक को डिक्रीजमेंट करेंगे और प्लेज में रखेंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक नेगेटिव इशू हो जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर एफआईआई की बात करें तो एफआईआई यहाँ पर पिछले क्वार्टर में इंक्रीजमेंट किए हैं, जो कि यहाँ पर एक पॉजिटिविटी देखने को मिलता है। और डीआईआई की बात करें, डीआईआई भी अपने स्टेक को थोड़ा सा इंक्रीजमेंट किए हैं और यहाँ पर डीआईआई का भी बहुत ही अच्छा स्टेक देखने को मिलता है। और वहीं दोस्तों पब्लिक की बात करें, पब्लिक के पास पिछले क्वार्टर से थोड़ा यहाँ पर स्टेक घटा है। तो दोस्तों ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न पे कंपनी अच्छा है, लेकिन दोस्तों प्रमोटर का होल्डिंग जो डिक्रीमेंट हुआ है तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक नेगेटिव इशू हो जाता है। लेकिन दोस्तों अगर एफआईआई और डीआईआई के ध्यान दें तो यहाँ पर आपको एक पॉजिटिविटी देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये दोनों अपने स्टेक को इंक्रीजमेंट कर रहे हैं और आईटी सेक्टर के कंपनी में अगर एफआईआई एंट्री बनाएंगे तो आपको समझ जाना चाहिए कि वो स्टॉक आगे चलकर कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग हो सकता है। और वहीं दोस्तों अगर कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटस की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों पहले क्वार्टरली रिजल्ट पर दोस्तों देख सकते हो, यहाँ पे जो कंपनी का सेल्स है वो पिछले क्वार्टर से इंक्रीजमेंट हुआ है। और वहीं पे अगर नेट प्रॉफिट को देखोगे, नेट प्रॉफिट भी पिछले क्वार्टर से इंक्रीजमेंट हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों कंपनी के वैल्यूएशन के हिसाब से इनका सेल्स और नेट प्रॉफिट क्वार्टरली बेसिस में बहुत ही अच्छा हो रहा है। और वहीं दोस्तों अगर ईयरली स्टेटस की बात करें तो ईयरली स्टेटस पर भी कंपनी का बहुत ही अच्छा सेल्स हो रहा है। पिछले ईयर से अगर कंपेयर करोगे तो यहाँ पर इनका तो ईयर ऑन ईयर वाइज इनका सेल्स इंक्रीजमेंट हुआ है और इनका नेट प्रॉफिट सेम ही रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। फिर भी दोस्तों कंपनी का सेल्स और नेट प्रॉफिट में बहुत ही अच्छा हो रहा है। तो ओवरऑल दोस्तों फंडामेंटली स्टॉक बहुत ही अच्छा है और आईटी सेक्टर से कंपनी बिलोंग करता है, एक पेनी स्टॉक में जाता है। तो इस स्टॉक के ऊपर दोस्तों आप कुछ इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, आगे चलकर आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न भी दे सकती है। और आगे दोस्तों स्टॉक की टेक्निकली बात करें तो यहाँ पर दोस्तों इनके पिछले वन ईयर की चार्ट पैटर्न पर देख सकते हो, स्टॉक जो है पहले यहाँ पर 50 डे मूविंग एवरेज और 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा था और जहाँ पर दोस्तों ये दोनों लाइन को ब्रेकआउट किया तो उसके बाद स्टॉक में एक बहुत ही अच्छा रैली शुरू हो चुका था और 130 की प्राइस से दोस्तों ये स्टॉक में एक रेजिस्टेंस लिया है जो कि इनका मल्टी और रेजिस्टेंस लाइन था, तो उसी प्राइस से दोस्तों यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लिया है और अभी के लिए स्टॉक में एक गिरावट देखने को मिलता है। और दोस्तों अगर ये स्टॉक में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो अभी के लिए दोस्तों स्टॉक को अवॉइड करें, ये स्टॉक की प्राइस को स्टेबल होने दीजिए। अगर ये स्टॉक 50 डे मूविंग एवरेज के आसपास आता है और वहाँ से एक रिवर्सल लेता है तो उसी प्राइस के ऊपर आप कंसिडर कर सकते हो, जो कि स्विंग ट्रेड के लिए बहुत ही अच्छा हो सकता है। लेकिन दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए आप 200 डे मूविंग एवरेज के आसपास अगर स्टॉक आता है तो उसी प्राइस के ऊपर आप कंसिडर कर सकते हो।
जो कि 55 से लेकर 70 की प्राइस तक स्टॉक अगर आता है तो उसी प्राइस के ऊपर आप कंसिडर कर सकते हो। लॉन्ग टर्म के लिए उसी प्राइस आपको बहुत ही अच्छा वैल्यू बाइंग हो सकता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। आज की वीडियो में दी गई जानकारी सिर्फ आपके एजुकेशनल पर्पजेस के लिए है और इस स्टॉक में दोस्तों कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने ओर से अच्छे से एनालिसिस करें और आपके फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करें। तो दोस्तों, मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।